नवस्कारा आप देख रहे हला बोल आपके साथ मैं हूँ अंजिना ओम कश्यब दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शब्द बना हो जिसका इस्तमाल पाकिस्तान के पेशावर में हुई घटना की निंदा के लिए किया जा सकता हो क्या आप उस हैवानियत की कलपना कर सकते हैं सोचिए मासूम बच्चों का चहरा देखने के बाद भी जानवरों का दिल नहीं पसीचा सवाल उठता है कि आखर तालिबान और कितना गिरेगा कैसे रुकेगा ये तालिबान क्या तालिबान का इलाज किसी के पास नहीं है ये तो कम से कम साबित हो गया कि काईरों की फौज है ये तालिबान पाकिस्तान के पेशावर के आर्मी स्कूल की घटना ने पूरी दुनिया को सन्न कर दिया है सुबह तक जिस बेंच में बैट कर ये बच्चे पड़ रहे थे उसी बेंच पर उन्हें गोलियों से भून दिया गया जिस गलियारे में वो खेलते थे वो गलियारे उनके खून से रंगे थे हमें फरस्ट एट की इंफर्मेशन के लिए बुलाया गया था तो उदर डिर्ट जैसे ही तो उपर समने समझे रिपेरिंग हो रही है कुछ आवाजी आई शुरूई तो पीचे से हमारा गेट का हाल है, हाल के गेट एक काफी गेट है एक गेट उनने तोड दिया, तोड की जैसे अंदर दाखिल ही हैं बच्छे सारे नीचे लेड गए और उनने हर हाल میں हमारी चीर्स है हर चीरस में आके उन्होंने बच्चों को गोरी मारी मैं तो नहीं देख सकता है। मेरा बास चले मैं इनके बढ़ा होके इन्शालला मैं इनकी दुनिया तबा कर दूँए। इनके के जिनम नसले तबा कर दूँगा इनको छोड़ूंगा। उन्होंने पहले हावा पर किया फाइरिंग, फेर बच्छों के एक एक बच्छे को आप मार रहे थे उदर. स्कूल में तो सर्मन नहीं हो रही थी, एकदम पीचे से फाइरिंग होई, फिर एकदम आए सारी गोलियां चली, कुछ बच्चे हलाक हो गए, मैं आके पीचे कमर पे गोली लगी है, बोर सक दर्द हो रहे है आर्मी वाले जा रहे तो उनने बताया है, कि अधर अधर टेक स्टार्ट हो गया, साथ आठ लोगों ने हमना कर दिया हम पे, पिर एक आर्मी वाले ओफिसर आये हमें कहें, टीचर्स और प्रिंसिपल्स को कहें, कि आप जाए इन बच्चों को पीचे वाले गेट से निकाल दे सवाल उटसा है, कि आखिर बच्चों को तालिबान ने निशाना क्यों बनाया, तो जवाब है, पाकिस्तानी सेना का आतंकियों के खिलाफ वजीरिस्तान में चल रहा ऑपरेशन, जिसमें कई आतंकी मारे गए हैं, तहरी के तालिबान ने एक बयान जारी कर कहा है, कि हमने उ अपरेशन का बदला लिया है, आर्मी ने हमारे परिवारों को टार्गेट किया, हमने आर्मी से बदला लिया, हम चाहते हैं कि आर्मी को भी दर्द का हैसास हो, तालिबान ने तोच समझ कर आर्मी स्कूल को निशाना बनाया, इसी स्कूल के पास डिफेंस कॉलोनी है, जहां सेना के असर रहते हैं और स्कूल में भी जातर बच्चे पाक आर्मी से जबंद रखते हैं इसलिए वजिरिस्तान का इंतकाम लेने के लिए तालिबान ने इस स्कूल को चुना ताकि सेना का मनुबल किराये जा सके और ये मुकाबला बिल्कुल जारी रहेगा किसी को इस बात में शक नहीं होना चाहिए इसमें जो हमारा रिजॉल्व है जो हमारी जो इरादा है उसमें कोई कमजोरी नहीं आएगी इस तरह के वाकियात से और ये मैं समझता हूँ कि परदे दर्जे की बुजदली भी है ये जल्म के साथ साथ पूरी दुनिया में आतंक की ऐसी घिनोनी घटना की सिर्फ एक ही और मिसाल मिलती है जब रूस में 2004 में बेसलान स्कूल में विद्रोहियों ने सैक्णों बच्चों को बंधग बनाया था और कारवाई में 186 बच्चों की मौत हो गई थी अब इस घटना ने इंसानियत को जग छोड दिया है सवाल उटना लाजमी है कि आखिर इस लड़ाई में बच्चों का क्या कसूर और आखिर कहां जाकर थमेगा तालिबान का ये खूनी खिये आज तक ब्यूरो कोन है कई खास मेमान हमारे साथ इस पूरी चर्चा में शामिल हो रहे है मायद अली साहब जो की वरिश पत्रकार है सीध पाकिस्तान साह हमारे साथ जुड़े है उदेभासकर जी डिफेंस आनलिस्ट हमारे साथ जुड़ गए है लेटनेंट जेनरल रिटार जीरी बक्षी साहब हमारे साथ है और सुधानशू त्रिवेदी जी हमारे साथ इस पूरी चर्चा में जो गए आली साथ सबसे पहले आपके पास आते हुए क्योंकि पाकिस्तान ने आज आतंकवाद को अपने सीने पर जहला है मासूम बच्चों को मारा है तालिबान ने काईरों की पूरी फौज दिखती है इससे बड़ी बुजदिली नहीं हो सकती कि मासूम बच्चों को उन्होंने आज शिकार बनाया है क्या कहें क्या जानकारी देंगे अली साहब मायद अली साहब जी मुझे पूछ रहे हैं आप जी बिलकुल जी मैं सिर्फ आप से यही अर्श करना चाह रहा हूँ कि ये वाक्या जो गहनोना वाक्या है पहले तो मैं से बेंतहा अफसोस का इधार करता हूँ क्योंकि मैं भी एक वालिद हूँ और मैं समझ सकता हूँ दर्द उन वालिदेन का जिनोंने ये तकलीफ सही है और ये अंदोनाक वाक्या जो जिसने पूरी दुनिया में एक तहलका मचाया और एक तकलीफ की लहर दोड़ी आपने सही फरमाया कि रूस के वाक्या के बाद सबसे बड़ा वाक्या और इतना अफसोसनाक वाक्या के आनान बच्चों के ओपर मासूम बच्चों के ओपर जो तालीम के लिए वाँ गए वे थे उनको इस तरह निशाना बनाना मेरा खाला तालीमान ने अपना रुख जो है वो पूरा साफ कर दिया कि वो क्या करना चाहते हैं इस मुलके साथ और जो हमदर्द उनके यहां इस मुलक में थे उनको यह बार बार सोचना पड़ेगा कि आया यह जो जानवरों की तरह लोगों को मारते हैं जो इनसान कहलाने के लाइक नहीं है मुसल्मान तो दूर की बात है जो इनसान कहलाने के लाइक नहीं है वो उन्होंने यह वाक्या जो है उन्होंने किया है और जो लोग थोड़ा बहुत उनकी हमायत में बात करते थे, उनको दोबारा सोचना पड़े गए ये, कि ये लोग इस काबिल नहीं है कि इनकी हमायत की जाए, ये लोग समझते नहीं है चीजों को, ये जानते नहीं है चीजों को, ये जानवर हैं, ये इनसान को इनसान नहीं समझते इनके लिए मुसल्मान या कोई और मजब का आदमी होना फरक नहीं रखता ये अपने जो इसलाम का वर्जन इनने त्यार किया हुआ बड़े अरसे से और ये खाली तालबान नहीं है ये बहुत सारे लोग और भी ऐसे हैं जो मेंस्ट्री में जी रहे हैं अभी जो जो कि मेलतन्टेंट नहीं हैं ये घृऊ में बेटे में हैं अभी तो हमारी फार्ज लडाए है उन लोगों से जो इन से लड़ रहे हैं मुझे तो डर इस चीज़ का है कि इसे स्कूल आव्चा लोग जो के कराची में बेबहा हैं जो लाहर में बेबहार वाकी में जहां से इन लोगों तक पहुंचेंगे जो इनको फंड भी कर रहे हैं इनको इनके इनकी सोच को सपोर्ट भी करते हैं इनके वाली सोच भी रखते हैं और जो इनसानों को इनसान नहीं समझते और जो मुसल्मान क्या किसी की कोई इज़त नहीं रखते मैं हरान हूँ यह वक्त है पूरे प मजहब के खिलाफ है वो मजहब देखकर खून नहीं बहाता है यह समझना होगा पाकिस्तान को भी उन तमाम नेताओं को जिन्हों ने यह सब कुछ किया है हाला कि यह वक्त ऐसा नहीं है बक्षी सहाब कि हम पाकिस्तान उसकी गलतियों पर उंगली उठाएं लेकिन सवाल यह ह है कि तालिबान अब एक ऐसा मॉंस्टर हो चुका है ऐसा विक्राल रूप ले चुका है जो कि बच्चों को छोटे-छोटे बच्चे थे जो किताब लेकर टिफिन लेकर स्कूल पढ़ने के लिए गए थे आज घर नहीं लोटेंगे ऐसी ऐसी हरकत की है उन्होंने करद में मैं वोवी बत आपसे एर्श करना चाहरा कहा है या यह कि सब्सक्राइब अप्रक्राइब इन्हीं से हम्हारा संपर्क उनसे नहीं हो पारा है भासकर साहब रक्षा विशशगी की रूप में इस पूरी परिस्थिती को जब आप देखते हैं हिंदुस्तान के लिए सबसे बड़ा मैं सुधान्चु जी इसके बाद फॉरण आपके पास आऊंगी पूरे विश्व के लिए शायद ये दुबारा एक प्रकार का चेतावनी है कि जिस प्रकार से इन मासूम बच्चों के ओपर हमला हुआ है ये जो गुठ है खास तहरीके तालिबान जिसने इस हमले की जिम्मदारी भी है इसकी जो रूप रेखा है एक प्रकार से कायरता भी है दूसरी और ध्रिड़ता भी है और ये एक और पन्ना है मैं कहूंगा जहां तक पाकिस्तान का जो अनुभाव या तजुर्वा रहा है कि हम इस वक्त पाकिस्तान के अंदर खास पेशावर के शहर और उन परिवार जिनके बच्चे ऐसे कतल हो गए हैं उनके साथ हम हमदर्दी और उनका दुख समझ सकते हैं पर साथ साथ शायद इस बात को भी रिखांकित करना होगा जैसे आपने पहले कहा आपके कोई उनके जो पोलिटिकल लीडर्स या नेटा भी हैं उन्होंने इस प्रकार के गुटों को समर्धन भी दिया है उसका उन्होंने फाइदा भी उठाया है और साथ साथ यह जो विचारधारा है जिस से पाकिस्तान के तालिबान इस प्रकार का हमला कर सकता है यह शायद उसके उपर रोशनी डालता है कि पाकिस्तान किस हद तक अपने बच्चों के जान भी इस बाजी में उन्होंने डाल दिया है और अर्धात यह कि अभी पेशावर में जो पॉलिटिकल इस वक्त लीडर्शिप है जो खाइबर पक्तून जो प्रांत है वहां के इमरान खान साब और बाकी लोगों जो पीटी आई के पार्टी के उन्होंने भी तालिबान को समर्धन दिया था और अभी भी वो उस विचारदार धारा से दूर हट्टे की तैयारी में नहीं है जाने कि एक प्रकार का डिनायल भी है जिसकी वज़े से मैं कहूंगा कि पाकिस्तान का फौज जो है वो अभी भी कुछ ऐसे गुटों को समर्धन दे रहे हैं पाकिस्तान के लिए अभी एहसास सबसे हावी होना चाहिए कि जो उनीके नहताओं ने अपनी राजनीती सादने के लिए तालिबान का एक वक्त पर साथ दिया और देते रहें और बीच बीच में देंगे और शायद कुछ दिन बाद फिर देंगे क्योंकि उन्हें वोट उसके जरिये मिलेगा खैबर पक्तून इन तमाम इलाकों में उन सब के लिए सबसे बड़ा सबक है कि वो ये जाने कि कितना खतरनाग खेल उन्होंने पाकिस्तान के साथ कर दिया है बच्चों पर जो यातंकी हमला हुआ है उस पर अब मलाला यूसुफ जई ने कहा है उनका कहना है कि ये कायर आतंकियों की कर्तूत है मलाला ने हाला कि जिसने नोबेल शांदी पुरसकार भी जीता था उस दिन भी उन्होंने जिस भादरी से अपनी बात कही थी इन तालिबानियों के खलाफ उस दिन भी एक तमाचा जड़ा था इनके चेहरे पर लेकिन आज इन कायरों ने बच्चों को अपना निशाना बनाया है सुधान शुजी पुलिटिकली मैं चाहती हूँ लास में आपके पास आओ इसलिए बक्षी साब हमारे साथ जुड़ गए है बक्षी साब जैसा कि मैं पहले भासकर साब से भी कह रहे थी उंगली उठाने का वक्त नहीं है पाकिस्तान की तरफ लेकिन पाकिस्तान को समझना होगा जैसा एक वक्त पर हिलरी क्लिंटन ने भी कहा था कि अगर आप सांप को पीछे रखेंगे अपने आंगन में तो यह मत समझेगा कि वो आपका पडोसी बन कर रहेगा देखें बिल्कुल सही बात कही गई है एक तो यह हैवानियत की हंद पार हो गई है मासूम औरतों और बच्चों पे वार करने का यह लड़ाई का तरीका यह पाकिस्तान ने अपनाया है as a state policy as an instrumental state policy उन्होंने तालिबान को खड़ा किया था उनके मेजर जेनरल नासिरॉल्ला बाबर सहब ने मौतिरमा भुटो के शासनकाल के दोरान और उसका इस्तमाल किया गया था कि अफगानिस्तान में गफलत पहलाई जाए अफगानिस्तान की सरकार का तख्ता पलट खड़ी करी हैं लशकरे टोयबा जैशे महम्माद हरकतुल जहादे इस्लामी इत्यादी इत्यादी जो की बिछले तिस और अब वही उन पर भारी पढ़ रहा है एक ब्रेक के लिए मुझे रुखना पढ़ रहा है सुधान शुची जल्दी से दो लाइनों में एक कमेंट क्यूंकि विस्तार से बात आप से ब्रेक के बात करूँगी कि 2014 में जो नाटो फोर्सेस का विड्रॉल होना है आफगानिस्तान से वो जो प्रोसेस चल रहा है उसके बाद जो परिस्यति पाकिस्तान और अफगानिस्तान में उत्पन होगी भारत के लिए वो एक बड़ा सुरक्षा पंसर्न है और हमारी सरकार और हमारे रक्षा विशेशक्जियों को उस परिस्टी का आकनन करते हुए अपनी राश्टी सुरक्षा को सुनिश्यत करने का प्रयास करना हुए.